एक सौ चालीस शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट। मैं वित्त मंत्री जी से निवेदन करना चाहूँगा कि बुंदेलखंड को स्पेशल पैकेज उपलब्ध कराया जाए और उसे अलग संवर्ग घोषित किया जाए। जिस तरह से पर्वतीय संवर्ग हुआ करता था और केंद्र सरकार उसके लिए अलग से बजट उपलब्ध कराती थी, केंद्र सरकार उसी तरह से उस क्षेत्र को भी अलग से संवर्ग घोषित करके अलग से बजट अलाट करे। इसलिए बुंदेलखंड के विकास के लिए अलग से आप बजट उपलब्ध कराएँ, यह मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ। मैं एक और निवेदन वित्त मंत्री जी से करना चाहता हूँ। बुंदेलखंड विकास परिषद का गठन केंद्र सरकार को करना चाहिए। अगर बुंदेलखंड विकास परिषद का गठन हो जाएगा तो वहाँ की सम, क्या समस्याएँ हैं, वहाँ की लोगों की क्या दिक्कतें हैं, वहाँ की लोगों के खेतों में पानी उपलब्ध कराने के लिए क्या योजना बनानी चाहिए, इन सब बातों पर अमल हो सकेगा। आपने अपने बजट में किसानों के कर्ज माफ़ करने की घोषणा की है, लेकिन इससे अस्थाई हल होने वाला नहीं है। अगर आपको किसानों की समस्याओं का अस्थाई हल करना है तो हर खेत को पानी उपलब्ध कराने की व्यवस्था करनी होगी। इसके अलावा उनके उत्पादों के लिए समर्थन मूल्य घोषित करना होगा। किसानों को फसल की लागत और मेहनत के अनुसार लाभकारी मूल्य मिले, जब तक यह सुनिश्चित नहीं कर पाएँगे, सारे किसानों को फ़ायदा नहीं होगा और न ही उन्हें लाभकारी मूल्य मिल सकेगा। मैं एक और निवेदन माननीय वित्त मंत्री जी से करना चाहता हूँ। जिस तरह से किसानों पर आयकर की छूट है, उसी तरह से डेयरी उद्योग पर भी आयकर की छूट होनी चाहिए। कोऑपरेटिव सेक्टर को भी आयकर से छूट मिलनी चाहिए। जब किसानों के खेतों में उत्पादन बढ़ेगा तब किसान खुशहाल होंगे। इसलिए उनके खेतों में उत्पादन बढ़ाने के लिए जो संसाधन है, जैसे बिजली है, पानी है, उर्वरक है और बीज है, इन सबको उपलब्ध कराने के लिए सरकार को व्यवस्था करनी चाहिए। इस बजट में इन सब बातों का कोई प्रावधान नहीं किया गया है। इसलिए मैं आपके माध्यम से वित्त मंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूँ कि जिस क्षेत्र बुंदेलखंड से मैं आता हूँ, कृपया उस करके उस ओर ध्यान दें। वहाँ के किसान आज मर रहे हैं, पलायन कर रहे हैं, पीने का पानी नहीं है, खाने को कुछ नहीं है। उनकी स्थिति को देखते हुए उनके लिए भरपूर मात्रा में बजट उपलब्ध कराइए। उपाध्यक्ष जी, मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने मुझे सामान्य बजट 2008-9 पर बोलने का समय दिया।
मान्यवर, भारत एक कृषि प्रधान देश है, पर दुर्भाग्य से हमारे देश में कृषि बजट से अलग है। इस कारण किसानों के उत्थान की बात सोचना बेईमानी है। मैं बुंदेलखंड से आता हूँ और मेरे से पूर्व मेरे साथी भी बुंदेलखंड की यथार्थ स्थिति बता रहे थे। उपाध्यक्ष महोदय, बुंदेलखंड में चार साल से सूखे की स्थिति बनी हुई है। माननीय मंत्री जी ने किसानों के कर्जे माफ़ किए, इसके लिए हम उन्हें बधाई देंगे, धन्यवाद देंगे। लेकिन जो आदमी भूख से मर रहा है, भूख से तड़प रहा है, उसे कोई स्पेशल पैकेज देना चाहिए था, लेकिन उन्होंने इसकी कोई चिंता नहीं की है। मैं दो साल से बराबर इस लोकसभा में उनकी मांग उठा रहा हूँ और मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी के समक्ष पिछले साल ये सारी बातें रखी थी और उन्होंने आश्वासन दिया था कि मैं एक सर्वे टीम को भेज रहा हूँ और जब वह सर्वे टीम यहाँ आकर अपनी रिपोर्ट देगी तो निश्चित ही हम बुंदेलखंड के लिए कुछ न कुछ राहत देंगे। वह सर्वे रिपोर्ट भी आई, लेकिन इस बजट में बुंदेलखंड के लिए अलग से कोई प्रावधान नहीं किया गया। हम मांग करते रहें कि बुंदेलखंड को अकालग्रस्त घोषित किया जाए। वहाँ किसान और जानवर पानी के बगैर मर रहे हैं, जानवरों को चारा नहीं मिल रहा है। मैं एक गाँव में जा रहा था, एक छोटा सा जानवर जिसे हम लाहिया कहते हैं, जो रात में निकलता है, लेकिन मनुष्य को देखकर भाग जाता है। हम लोगों की गाड़ी देखकर वह सीधा रोड पर आ गया और ज़ोर ज़ोर से भूख के मारे चिल्ला रहा था, प्यास के मारे चिल्ला रहा था। यह जानवर मुँह से बोल नहीं पा रहा था और भूख और प्यास से मर रहा था। माननीय मंत्री जी जब बोलेंगे तो हमारे बुंदेलखंड के लिए निश्चित ही कुछ न कुछ विशेष पैकेज की घोषणा करेंगे।